दोस्तों मेरा नाम है कान्हा और मैं आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं इस बहुत ही ज़्यादा जानकारी भरी वीडियो में और हमारे इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Roxie Pet Hub. दोस्तों मैं आप लोगों को बता देता हूं आज की वीडियो आप सभी भाइयों के लिए बहुत ज़्यादा काम की होने वाली है। हो सकता है ये वीडियो आपके पेट की जान बचा सके, यानी कि आपके डॉग की जान बचा सके, क्योंकि इस वीडियो में आज आप लोगों को कुछ ऐसी ठेस जानकारी देने वाला हूं जो कि आपके डॉग को Parvo Virus जैसी भयानक और खतरनाक बीमारी से बचा सकती है। दोस्तों एक तरीके से मान लो जिस तरीके से इंसानों में कोरोना वायरस फैला था और उससे लोगों की मौत हो रही थी, यानी कि इससे बचने के चांस सिर्फ टेन परसेंट थे, लोग नाइन्टी परसेंट मर ही मर रहे थे। इसी तरीके से सेम होता है हमारा Parvo Virus जो कि डॉग्स में होता है। इसका भी यही होता है कि इसमें नाइन्टी परसेंट चांस रहते हैं आपके डॉग बच ही नहीं सकता, ऑलमोस्ट टेन परसेंट चांस होते हैं कि आपका डॉग बच जाए, यानी कि अगर उसका इम्यूनिटी सिस्टम बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है तो वो यहाँ पे बच सकता है। लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे ये वायरस होता क्या है। दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं ये Parvo Virus आज से पहले मतलब काफ़ी टाइम पहले इंडिया में आया था, जो कि उन्नीस सौ अस्सी में आया था पहली बार। इस Parvo Virus को आप लोग नॉर्मली पार्वो भी बुलाते हैं और कई जगह इसको सी पी वी भी बुलाते हैं। मैं आप लोगों को बता दूं ये वायरस कैसे भी हो सकता है, यानी कि आप लोग कितना भी अपने डॉग को बचा लो फिर भी कहीं ना कहीं से वायरस आपके डॉग तक पहुंच सकता है। वो किस तरीके से, वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। आप लोगों को अपने डॉग को बचाना किस तरीके से। दोस्तों आप लोग कभी भी कोई न्यू पपी लेकर आते हो, यानी कि फोर्टी फाइव फोर्टी डेज का, तो उसको आप लोग क्या करते हो, उसको बाहर टहलाना घुमाना चालू करते हो, जो कि बहुत अच्छी बात है। लेकिन मैं आप लोग को बता दूं ये एज बाहर घुमाने टहलाने वाली नहीं होती। आप लोगों को तकरीबन कम से कम दो या तीन मंथ का आप लोगों का पपी जब तक नहीं हो जाए उसको आप लोगों को बाहर घुमाना ही नहीं है, उसको घर में रखो, क्योंकि उस टाइम इनका इम्यूनिटी सिस्टम बहुत ज़्यादा कमज़ोर होता है, इनको Parvo Virus हो सकता है। इसके अलावा दोस्तों आपका डॉग और जब कभी भी आप लोग उसको बाहर घुमाते हो तो याद रखना वो किसी दूसरे डॉग की पोटी की हुई हो जैसे उसने, उसको नहीं सूंघे ना उसको चाटे और किसी दूसरे डॉग यानी कि जो स्ट्रे डॉग्स होते हैं उनके संपर्क में नहीं आए। अब आप लोग ये सोच रहे होंगे भाई मैं अपने स्ट्रे डॉग्स के प्रति आप लोगों के सामने हेट फैला रहा हूँ, तो ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। आप लोगों को अपने डॉग्स को उनसे अलग रखना है, खुद को अलग नहीं रखना। उनको आप लोग खाना भी खिलाओ। डॉग्स को अलग रखने का मेरा मकसद ये था कि अगर आपके बाहर जो स्ट्रे डॉग्स हैं उनको किसी को भी ये वायरस है तो आपके डॉग को होने के हंड्रेड परसेंट चांस है, यानी कि आपके डॉग को भी Parvo Virus हो सकता है इस वाली सिचुएशन में। तो आप लोगों को याद रखना है अपने डॉग को घुमाते वक्त वो ऐसी किसी गंदगी वगैरह या फिर किसी भी चीज़ को चाटे सूंघे नहीं और बाहर वाले डॉग्स का पा, झूठा पानी भी नहीं पिए, इस बात का भी आप लोग ध्यान रखना है, क्योंकि इससे आपके डॉग्स को Parvo Virus हो सकता है। दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं Parvo Virus जब कभी भी आपके डॉग को होगा तो उसके लक्षण आप लोगों को क्या क्या दिखाई देंगे, इन पर हम बात करते हैं। दोस्तों इसके लक्षण मैं आप लोगों को बता दूं बहुत ही गंभीरता से आप लोगों को देखने को मिलेंगे और इसमें बहुत ज़्यादा चांस है कि आपके डॉग की जान खतरा में है। तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ कौन कौन से इसके लक्षण होते हैं। सबसे पहले दोस्तों अगर आपका डॉग हेल्दी है, एक अच्छा खासा डॉग है, खेलता कूदता है, तो उसका आपको बिहेवियर में चेंज देखने को मिलेगा, वो एकदम सुस्त हो जाएगा। उसका जो वजन है, यानी कि आपका डॉग कितना भी मोटा हो कितना भी हेल्दी हो, उसका वजन बहुत तेज़ी से घटने लगेगा, यानी कि आज आप लोगों को ठीक दिखाई दे रहा है, कल तक बहुत कमज़ोर हो जाएगा। ये इसका एक सबसे बड़ा लक्षण है। दूसरा, उसको खून वाली उल्टियाँ और खून वाले ही पोटी आएगी, यानी कि खून वाले उल्टी और खून वाले दस्त, इंग्लिश में बोले तो लूज मोशन उसको हो जाएंगे। ये चीज़ आप लोगों को देखने को मिलेगी। इसके अलावा वो खाना पीना, खाना बंद कर देगा, पीना तो वो चालू रखेगा, पानी पीने की वो बहुत ज़्यादा कोशिश करेगा, लेकिन जितना भी पानी पिएगा सारा का सारा तुरंत बाहर आ जाएगा। इससे होता क्या है दोस्तों, ये वायरस जब आपके डॉग के आंतों तक पहुंच जाता है तो वहाँ वो जख्म कर देता है, वहाँ पे कीड़े हो जाते हैं, बहुत बड़े बड़े कीड़े होते हैं, वो पड़ जाते हैं। चार तरीके के होते हैं, छोटे भी होते हैं, उससे बड़े, उससे बड़े और उससे भी बड़े गोल गोल वाले, चार तरीके के होते हैं। ये आपके डॉग के आंतों को खाना चालू कर देते हैं, जिससे वो जख्मी हो जाते हैं। यानी कि वो जितना भी खाना खाएंगे वो डाइजेस्ट नहीं होगा, खून वाली ही उल्टी करेगा, खून वाली ही पोटी करेगा। अब इस बात पे आप लोगों को सबसे ज़्यादा गौर देना है कि अगर आपके डॉग इस सिचुएशन में पहुंच गए तो अब आप लोगों को कोई भी होममेड ट्रीटमेंट नहीं करना। मैंने देखा है काफ़ी सारे लोग यूट्यूब पर बताते हैं कि भाई Parvo Virus को अपने डॉग को घर पर कैसे ठीक करें। मैं आपको बता दूं, Parvo Virus का ऐसा कोई इलाज ही नहीं है जो आप लोग घर पे कर सको। ऑलमोस्ट गाइस Parvo Virus का कोई ऐसा इलाज भी नहीं है जो डॉक्टर भी कर सके। ये डिपेंड करता है आपके डॉग की इम्यूनिटी पर और उसके वैक्सीन पर, यानी कि उसकी प्रॉपर वैक्सीन पर। क्योंकि होता क्या है, जब भी ये डॉग को Parvo Virus होता है उसमें 90% चांस आपके डॉग की जान जाएगी ही जाएगी। 10% आप लोग उसको बचा सकते हो पूरा ट्रीटमेंट देकर। पूरा ट्रीटमेंट किस तरीके से वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। उसको आप लोगों को तुरंत के तुरंत जैसे ही आप लोगों के लक्षण दिखाई दे कि आपका डॉग सुस्त हो गया या फिर उसने कभी भी व्हाइट फॉर्म वाली उल्टी की है, तो उसको आप लोगों को तुरंत के तुरंत डॉक्टर के पास लेकर जाना है। वहां पे आप लोगों को उसका चेकअप कराना है। वो सारी चीज़ें आप लोगों को डिटेल में बताएंगे और वो उनके लक्षण देखकर ही बता देंगे कि आपके डॉग को Parvo Virus हो चुका है। तो अब इस टाइम पे आप लोगों को करना है वो मैं आप लोगों को यहाँ पे डिटेल से समझा देता हूँ। इन बात को आप लोगों को थोड़ा ध्यान रखना है। दोस्तों सबसे पहले आप लोगों को अपने डॉग को तुरंत ट्रीटमेंट दिलाना है। उनसे कहना है कि भाई इसको ड्रिप चढ़ाओ। जो जो ड्रिप्स वो चढ़ाएंगे वो अपने आप चढ़ा देंगे, सुबह भी चढ़ाएंगे और शाम को भी चढ़ाएंगे आप लोगों को, यानी दिन में 2 टाइम आप लोगों को अपने डॉग को ड्रिप चढ़वानी है जरूर। और ये ड्रिप आप लोगों को रेगुलर रखनी है, एक दिन का भी गैप नहीं रखना बीच में। ऑलमोस्ट 4 से 5 दिन तक आप लोगों को ये ड्रिप लगवानी ही लगवानी है। और इसके बीच पीरियड में आप लोग जब भी अपने डॉग को ड्रिप चढ़वाकर घर लेकर आते हो तो याद रखना पानी वगैरह सब कुछ उससे दूर रखना, खाने को भी कुछ मत देना और पानी तो उससे कोसों दूर रखना। यानी कि वो पानी पीने की तो कोशिश करेगा लेकिन आप लोगों को उसको पीने नहीं देना। इस टाइम पे पानी उसके लिए बहुत ज़्यादा जहर है और वो पिएगा तो उसको फिर से उल्टी आएगी। और इस बीच में आप लोग देखेंगे कि अगर आपका डॉग जब ड्रिप चढ़ रही है, फर्स्ट डे हो गया, 2 डे हो गया, 3 डे हो गया, इस बीच में अगर वो पोटी करता है, यानी कि अगर वो यहाँ पे उल्टी करना बंद कर चुका है और वो सिर्फ पोटी करता है, काली काली गंदी गंदी पोटी निकाल रहा है, तो समझ लेना आपका डॉग ठीक होने लगा है। यानी कि उसके पेट की जितनी भी गंदगी है वो सही रास्ते से बाहर आ रही है, मुंह के रास्ते से बाहर नहीं आ रही। और वो मुंह के रास्ते से बाहर आ रही है अभी भी, तो समझ लेना भाई आपका डॉग अभी भी बहुत ज़्यादा बीमार है, उसके बचने के चांस बहुत ज़्यादा कम है। तो इस बीच में आप लोगों को अपने डॉग को खाना पीना बिल्कुल बंद करना है, बस 2 टाइम ड्रिप चढ़वाना, उसी से उसका बॉडी चलेगी क्योंकि ग्लूकोज उनको एनर्जी देगा और इस एनर्जी को यूज़ करके वो अपनी पेट की सारी गंदगी बाहर निकालेंगे, इससे आपका डॉग बच सकता है। ये तो थी इसके साथ ट्रीटमेंट। अब बात करते हैं कि भाई अपने डॉग को Parvo Virus होने ही कैसे ना दे, यानी कि अपने Parvo Virus से कैसे बचाए रखें। तो इसका दोस्तों सिंपल सा ऑप्शन है आप लोगों के पास, अपने डॉग की प्रॉपर वैक्सीन।
और डिवॉर्मिंग करना टाइम से। दोस्तों मैं आप लोगों को बता देता हूँ, मेरे पास अभी बेला के बेबीज़ हैं जो कि अभी सिर्फ पंद्रह सत्रह दिन के हैं और मैंने अभी से इनकी डिवॉर्मिंग चालू कर दी है। जैसे ये पंद्रह दिन के हो चुके हैं, आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हो, मैंने इनको सबसे पहले डिवॉर्मिंग की सिरप दी आई थी और इनका बॉडी वेट एक एक के जी है, सभी का मैंने तोला कर रखा था और इनको एक एक एम एल मैंने वो पिलाई है, यानी कि इस सीरीज में एक एम एल करके इनको पिलाई है। इसी तरीके से आप लोग पिलानी है। अभी देखो पंद्रह डेज है, मैंने पिला दिया। अब जब ये तीस दिन के हो जाएंगे तब पिलाई जाएगी, फिर ये जब पैंतालीस दिन के हो गए तब पिलाई जाएगी और पैंतालीस दिन पे आप लोगों को इनकी फर्स्ट वैक्सीन लगवानी है, सेकंड वैक्सीन उसके अगले इक्कीस दिन बाद आप लोगों को लगवानी है। ऐसे करके आपकी वैक्सीन कार्ड भी बनेगा जहां आप लोग लगाओगे, वो वैक्सीन आप लोगों को अपने डॉग को जरूर लगवानी है और अदरवाइज आपके डॉग को अपने वैक्सीन नहीं लगवाई तो भाई उसको आप लोगों को बाहर नहीं टहलाना उस टाइम पे जब वो सिर्फ छः महीने से नीचे का है या फिर सात महीने तक नीचे का है, क्योंकि इस एरिया में मतलब कि जीरो से लेके सिक्स मंथ तक के डॉग्स को ज़्यादा Parvo Virus होने के चांसेस होते हैं। और इससे बचने के लिए आप लोगों को यही सारी चीज़ें अपनानी है कि अपने डॉग की प्रॉपर वैक्सीन करानी है। और बाहर कोई भी डॉग बीमार है, वो उल्टियाँ कर रहा है या फिर पोटी पतली पतली पोटी कर रहा है गंदगी वाली, तो अपने डॉग को बिल्कुल नहीं सूंघने देना है, इससे आपके डॉग को भी बहुत ज़्यादा खतरा हो सकता है। एंड अब दोस्तों बात करते हैं, काफ़ी सारे भाई यहाँ पे परेशान हो जाते हैं कि भाई क्या ये Parvo Virus हमको भी हो सकता है हमारे डॉग से, क्योंकि हमारा जब डॉग परेशान है, बीमार है, तो उससे वो वायरस हमको भी हो सकता है, यानी कि इंसानों को भी हो सकता है। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं, ऐसा कोई भी केस अभी तक नहीं आया कि डॉग से Parvo Virus इंसानों को हुआ है। लेकिन हाँ दोस्तों, ऐसा केस बहुत सारे आए हैं कि इंसानों की वजह से डॉग को Parvo Virus हो गया। अब आप लोग बोलेंगे भाई ये क्या कह रहे, तो वो मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों होता क्या है, जब कभी भी आप लोग कहीं बाहर जाते हो और कोई स्ट्रे डॉग्स वगैरह जो कि बीमार है उसको देखकर आपको दया आती है तो उस पर आप लोग हाथ वगैरह फेरते हो, या फिर आप लोग किसी भी डॉग के यहाँ पे कनेक्ट में आते हो, टच में आते हो जो बीमार है, जो इन्फेक्टेड है पहले से ही Parvo Virus का, उसके बाद जब आप लोग अपने घर आते हो और अपने डॉग से मिलते हो तो आप में जो कीटाणु होते हैं वो आपके सीधे डॉग पर अटैक करते हैं, आप पर अटैक नहीं करेंगे। इससे क्या है, इससे आपका डॉग भी बीमार हो सकता है। तो इन सारी चीज़ों को बात रखना, अगर आप लोग बाहर किसी भी डॉग के पास गए हो जो कि बीमार था, जिसको Parvo Virus है, तो आते ही सबसे पहले आप लोगों को अपने हाथ वगैरह धोने हैं और अपने कपड़े चेंज करने हैं ताकि आपके डॉग को वो वायरस ना हो सके। तो इन्हीं सारी चीज़ों को ध्यान रखना आप लोग, Parvo Virus से अपने डॉग को किस तरीके से बचाया जा सकता है, कैसे इसका इलाज होता है, सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को बता दी है। होपफुली ये वीडियो आप लोगों को बहुत अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि काफ़ी सारे भाई वीडियोस को तो देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। एंड किसी भी भाई को यहाँ पे बेला के पपी यानी कि लैब्राडोर पपीज़ यहाँ पे चाहिए तो अभी भी मेरे पास तीन पपी बचे हुए हैं, जिनमें से दो मेल और एक फीमेल बची हुई है। तो भी चाहिए तो वो मेरे को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने अपना व्हाट्सअप मैसेज नंबर दे रखा है, वहाँ पे मैसेज करके पूछ सकता है, मैं आपको सारी डिटेल्स वगैरह दे दूंगा। जिस किसी भाई को चाहिए वही मैसेज करना। तब तक के लिए मिलते हैं आपसे next video में। Bye bye, good bye.